हेलो दोस्तों, आप सभी का वेलकम करते हैं आज के एक ऐसे वीडियो में जिसमें हम Binance पे अगर आपने kyc में कुछ mistake कर दिया है, आपने पैन कार्ड नंबर लिखने में कुछ mistake कर दिया है, आपने जो भी आईडी लगाई है उस आईडी को लिखने में mistake किया है, तो थोड़ा बहुत mistake है तो आप की kyc उसके बावजूद भी अप्रूव हो गई है और उसके बाद आपको आईडी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो आप उस चीज़ को किस तरीके से ठीक कर सकते हैं, आपने kyc में जो mistake किया है उसे कैसे ठीक कर सकते हैं, या पैन कार्ड नंबर लिखने में आपने mistake किया है, आईडी नंबर लिखने में mistake किया है, उस चीज़ को कैसे ठीक कर सकते हैं, वही हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों चलिए आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम कर सकते हैं। तो आप अपना Binance अकाउंट ओपन करिएगा और यहाँ पे आपको एक कस्टमर सपोर्ट का ऑप्शन मिलता है। ऊपर आपको नोटिफिकेशन के जस्ट बगल में ये ऑप्शन दिख रहा है कस्टमर सपोर्ट का, इस पे ही आपको क्लिक करना होता है। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने चैटिंग की है, तो यहाँ पे आप जब चैटिंग करते हैं, यहाँ पे जब कस्टमर सपोर्ट से कांटेक्ट करते हैं चैटिंग के थ्रू, तो यहाँ पे आपको प्रॉब्लम क्या आती है कि जो आप क्वेश्चन करते हैं, जो आपका क्वेश्चन होता है उसका रिप्लाई यहाँ पे सही से नहीं मिल पाता है, क्योंकि ये एक कंप्यूटर बात कर रहा होता है, ये एक बोर्ड बात कर रहा होता है जो आपकी हर बात को नहीं समझ पाता है, जो इसमें फीड होता है उसी चीज़ का ये रिप्लाई देता है। इसके अलावा और चीज़ और जो चीज़ें हैं वो रिप्लाई नहीं दे पाता है, वो रॉन्ग बताने लगता है। तो आपको किस तरीके से चैटिंग करनी है कि आप डायरेक्ट एक वहाँ पे आ, भी एक कस्टमर सपोर्ट बैठा हो, कोई इंसान बैठा हो, कोई आदमी बैठा हो जो आपसे बात कर रहा हो, आपकी बात को समझे और आपकी बात को समझ के आपका रिप्लाई दे। तो यहाँ पे आपको उसके लिए करना ये होता है, सबसे पहले तो जो भी प्रॉब्लम है, मान लीजिए kyc से रिलेटेड है, तो यहाँ पे आप सबसे पहले ये ऑप्शन मैंने यहाँ पे चूज़ किया था, I would like to change my ID number in profile, how can I do this. तो यहाँ पे जो रिप्लाई आया था, यहाँ पे किस तरीके से कर सकते हैं वो सारी चीज़ें दी थी, लेकिन जो मुझे change करना है kyc में pan number, वो चीज़ यहाँ पे मुझे नहीं मिली, क्योंकि kyc से रिलेटेड आपके एप्लीकेशन में edit करने का कुछ भी ऑप्शन आपको शो नहीं करता है आपकी आईडी में। जैसा कि आप जानते हैं, अगर आपने ज़्यादा रिसर्च की है, ज़्यादा कुछ खोजा है kyc से रिलेटेड, तो आपको वहाँ पे मिला होगा कि उसमें edit करने का कहीं कोई ऑप्शन नहीं मिलता है। तो आप यहाँ पे जो ये आर्टिकल इन्होंने दे रखा है, इस आर्टिकल पे आपको क्या करना है, नीचे सॉल्व अनसॉल्व का ऑप्शन आता है, तो आपको अनसॉल्व अनसॉल्व पे क्लिक कर देना है कि आपका जो आ, आपका जो क्वेश्चन है, आपका जो, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हुई है, ये चीज़ यहाँ पे इस थंब पे इस तरीके से जो थंब बना हुआ है इस पे क्लिक कर देना है। तो ये आ, उसके बाद
उसके बाद फिर से एक आर्टिकल आया है। इस आर्टिकल में भी मैंने अनसॉल्व्ड ही लिखा है। तो उसके बाद यहाँ पे जो इनकी तरफ से मैसेज आया है, one moment will be connect to, इनके द्वारा यहाँ पे मैसेज दिया गया है ये चीज़। और उसके बाद जस्ट यहाँ पे देख सकते हैं ये मैसेज आया हुआ है, welcome to Binance customer support, this is C C S zone. C S zone को वहाँ पे रखा गया। सी एस जोन जो हैं वो लाइन पे आ चुके हैं। एक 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 आदमी है, एक इंसान है जो उधर से भी बात करने के लिए सामने आ चुका है और ये पूरी चैटिंग हुई है Pan number को change करने को लेके। तो लास्ट में इन्होंने, हाँ यहाँ पे देख सकते हैं, उन्होंने please provide a photograph of your document showing your correct number. तो यहाँ पे वो डॉक्यूमेंट उन्होंने मांगा है कि जिसमें मेरा करेक्ट Pan number जिसमें शो कर रहा है वो डॉक्यूमेंट इनको मुझे प्रोवाइड कराना होगा। उसके बाद ये लोग मेरे Pan number को सही करने का जो तरीका होगा वो बताएंगे, या तो वहाँ से ही ये लोग change कर देंगे या कोई ऑप्शन देंगे, वो सारी चीज़ आगे का प्रोसेस ये लोग बताएंगे। क्योंकि यहाँ पे फ़ोटोग्राफ मांगा गया है तो मैं फ़ोटोग्राफ तो प्रोवाइड नहीं करा सकता क्योंकि मेरी आईडी तो बिल्कुल सही है। तो जिनकी आईडी में प्रॉब्लम है वही फ़ोटोग्राफ प्रोवाइड करा सकते हैं। कि हमारी आईडी में कोई ऐसा ऑप्शन तो नहीं दिखता है, तो जहां तक उम्मीद है कि वो ही लोग ये हमारे जो भी information इनकरेक्ट होगी उसको ये लोग करेक्ट कर, करेंगे और कर देंगे, या तो अपनी प्रोफाइल में वो ऑप्शन दे देंगे कि हम खुद से अपने Pan number को change कर पाएंगे या डिसअप्रूव कर देंगे। जैसा भी होगा आगे आप इनसे बात करके आ, कर सकते हैं। देखिए, हो सकता हो कि आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम आ सकती है, तो आप जो पूछना चाहते हैं, जो आप कहना चाहते हैं, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन लाना है कि आप डायरेक्ट वहाँ पे जो वर्चुअल आदमी बैठा हुआ है, जो इंसान बैठा हुआ है, उससे कनेक्ट हो सकें। उसके बाद आपके जो भी क्वेश्चन हैं वो सबसे पहले हिंदी में लिखिए, कहाँ पे, गूगल ट्रांसलेट पे, और उसको ट्रांसलेट करिए इंग्लिश में। उस इंग्लिश का जो वर्ड है, जो जो सेंटेंस है, उसको कॉपी करिए, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, और जो उनकी तरफ से रिप्लाई आता है फिर उसको कॉपी करिए, अगर समझ में नहीं आता है तो उसको कॉपी करिए और गूगल ट्रांसलेट पे पेस्ट कर दीजिए, वहाँ पे हिंदी में आपको दिखा देगा। इस तरीके से आप बात कर सकते हैं, टाइम मिलता है यहाँ पे, आसानी से आप बात कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यहाँ से ले सकते हैं। उम्मीद है कि आपकी जो भी प्रॉब्लम रहेगी kyc से रिलेटेड वो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आप आपकी आईडी बिल्कुल सही तरीके से काम करने लगेगी, रन करने लगेगी। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये क्लियर हुआ होगा कि आप अपनी Binance अकाउंट में अपना pan number किस तरीके से change करा सकते हैं, kyc में कोई प्रॉब्लम है तो वो किस तरीके से change करा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। इसके अलावा भी अगर कोई आपके क्वेश्चन है, कोई आ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। आगे आने वाली वीडियो में हम ज़रूर क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।